हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel vehicle TV पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लर्नर लाइसेंस एप्लीकेशन में करेक्शन किस तरीके से कर सकते हैं ऑनलाइन, उसका पूरा प्रोसेस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलो दोस्तों, वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और अगर आप व्हीकल और driving licence related video regular चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। दोस्तों आपको किसी भी सर्च इंजन में सर्च करना है परिवहन। उसके बाद जो सबसे ऊपर रिजल्ट आ रहा है home parivahan sewa ministry of road transport, इस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे एक इस तरीके का पेज आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जब आप उस पर क्लिक करोगे सीधा इस पेज पर आ जाओगे। उसके बाद नीचे आपको दो कैटेगरी दिखेगी, vehicle registration related services, second है ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज। तो आपको उस पर ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, कौन से स्टेट से आपने लर्नर लाइसेंस के लिए अप्लाई किया था। तो मैं इसमें स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद जैसे ही मैं इसमें स्टेट सेलेक्ट करता हूँ तो उसके बाद जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जो ऑफिशियल पेज है उस स्टेट का, वो ओपन होकर हमारे सामने आ जाता है। तो अब आपको करेक्शन करना है लर्नर लाइसेंस के एप्लीकेशन में, तो आपको क्लिक करना है इस पर। यहाँ पे ये कहाँ गया, ये यहाँ पे मॉडिफाई एप्लीकेशन, मॉडिफाई एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप मॉडिफाई एप्लीकेशन पर क्लिक करोगे तो इसमें आता है एक एप्लीकेशन एडिट LL only, इस पे आपको क्लिक करना है। और इसके बाद इसमें यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालनी है और सबमिट पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो एक OTP आपके मोबाइल नंबर पर चला जाएगा। तो वो OTP आपको डाल के कंफर्म डिटेल्स पर क्लिक करके प्रोसीड करना है। और उसके बाद जो भी आपको करेक्शन करना है अपनी लर्नर लाइसेंस के एप्लीकेशन में, वो करेक्शन करके आप सबमिट कीजिएगा। और उसके बाद आप चेक कीजिएगा तो आप देख पाओगे कि आपकी जो लर्नर लाइसेंस है उसमें करेक्शन हो चुका है। दोस्तों जो भी मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ ये तब के लिए है अगर आपने पेमेंट नहीं की अपने लर्नर लाइसेंस की एप्लीकेशन की। अगर आपने अपने लर्नर लाइसेंस की एप्लीकेशन की पेमेंट कर दी है तो तब ये प्रोसेस एप्लीकेबल नहीं होगा। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपकी अगर आपने पेमेंट नहीं किया है तो आप जो भी मैंने आपको प्रोसेस बताया है उसके थ्रू आप अपने लर्नर लाइसेंस के एप्लीकेशन में करेक्शन कर सकते हैं। अगर आपने पेमेंट कर दी है तो उसके बाद आप अपॉइंटमेंट बुक कीजिएगा और अपने RTO में जाइएगा। तो जो भी आपको करेक्शन करवाना है अपने लर्नर लाइसेंस के एप्लीकेशन में, वहाँ पे भी करेक्शन हो सकता है, वहाँ भी करेक्शन इजीली कर देंगे वो। लेकिन ये RTO to RTO depend करता है, कुछ RTO में करेक्शन वहाँ पे कर देते हैं, कुछ में नहीं करते। तो अगर आप अपने लर्नर लाइसेंस के एप्लीकेशन को कैंसिल करते हो तो उसके बाद आप दोबारा अप्लाई कर सकते हो, लेकिन जो आपकी पेमेंट है वो चली जाएगी। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर आप कैंसिल करना चाहते हो तो ड्राइविंग लाइसेंस इस पर क्लिक कीजिएगा और उसके बाद स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा कौन सा स्टेट है। और उसके बाद यहाँ पे आता है यहाँ पे आता है सबसे, और अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आप कैंसिल एप्लीकेशन पर क्लिक कीजिएगा। कैंसिल एप्लीकेशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालिएगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालिएगा और सबमिट पर क्लिक करके उसमें कंफर्मेशन फॉर कैंसिलेशन आएगा, उस पर क्लिक करके आप जैसे उस पर क्लिक करोगे आपको मोबाइल नंबर पर OTP आ जाएगा। उस OTP को डालोगे तो जो आपकी एप्लीकेशन वो कैंसिल हो जाएगी। उसके बाद आप दोबारा लर्नर लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, अगर आपने पेमेंट कर दी है तो जो आपकी पेमेंट है वो चली जाएगी, वो आपको रिफंड नहीं मिलेगी। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आज की आपको पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी आपका डाउट, कुछ भी आप पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपकी सभी कमेंट्स का रिप्लाई करने का। और आगे आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, आप किसके ऊपर आगे जानकारी चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उसके बारे में भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। और जुड़ना चाहते हैं हमारे इस यूट्यूब चैनल से व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज और ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड वीडियो पाने के लिए तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए आपको जीमेल अकाउंट लॉगिन करना है, उसके बाद सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करोगे राइट साइड में घंटे का निशान आ जाएगा, उसको दबा दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। फायदा इसके होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा तो जानकारी मिलेगी आप सबसे पहले। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।